Welcome students, उम्मीद है सभी स्टूडेंट अच्छे होंगे। आज हम इस video में बात करेंगे health certificate के बारे में। पिछले काफ़ी दिनों से बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि सर health certificate के बारे में बताइए कि health certificate kaise banaye. तो स्टूडेंट्स, इस video में पूरी कंप्लीट जानकारी health certificate के बारे में हम जानने वाले हैं। तो video को कंप्लीट देखिए, पूरी जानकारी आपको health certificate के इस, इस video में आपको मिल जाएगी। इस video को यदि आपने पूरा देख लिया तो समझो आपका health certificate बन गया। जी हाँ, बिल्कुल स्टूडेंट, आप यकीन नहीं करोगे, सिर्फ आपको इस video को कंप्लीट देखना है, health certificate सिर्फ आपका चुटकियों में यहाँ पर बन जाएगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले health certificate के बारे में पूरी जानकारी हम लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले health certificate का क्या मतलब है, सबसे पहले आपको बता दें कि health certificate क्यों बनवाया जाता है और health certificate का क्या मतलब है। तो स्टूडेंट, health certificate की अगर हम बात करें तो health certificate का मतलब है जिस व्यक्ति के पास health certificate होता है तो उसका मतलब होता है कि वह पूरी तरह से फिट है, यानी कि वह पूरी तरह से फिजिकली फिट है और यहाँ पर पूरी तरह से मेंटली फिट है। स्टूडेंट्स, अब बात करते हैं, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो गलती से फिजिक यानी कि एक सर्टिफिकेट होता है फिजिकल fitness certificate, वो ले आते हैं, वो मान्य नहीं होता। स्टूडेंट, health certificate में दोनों आते हैं, फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ, यानी कि जिसके पास health certificate है उसका मतलब होता है वह व्यक्ति फिजिकली और मेंटली रूप से स्वस्थ है। स्टूडेंट, health certificate का यही मतलब होता है। अब यहाँ पर बात आती है कि स्टूडेंट्स को health certificate क्यों बनवाना पड़ता है, इसका क्या उपयोग है। स्टूडेंट, health certificate आपके लिए क्यों आवश्यक है, क्योंकि यह आप जितने भी आपके medical courses आप करोगे, जितने भी मेडिकल, जैसे आपका BSc nursing हो गया, paramedical हो गया, फार्मेसी, बीपीटी, साथ ही आप मान लो कोई भी स्टूडेंट्स है वो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा है तो उसे भी health certificate की आवश्यकता पड़ सकती है। और स्टूडेंट किसी भी कॉलेज में या कहीं भी health certificate की आपको आवश्यकता पड़ सकती है। तो स्टूडेंट, health certificate आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। स्टूडेंट, आजकल तो मेडिकल में इसे कंपलसरी कर दिया गया है। अब यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर health certificate kaise बनवाए। देखिए, जैसे स्टूडेंट्स के मन में, यानी कि जैसे स्टूडेंट पहली बार health certificate को सुनता है, यानी कि नाम सुनता है, तो स्टूडेंट्स के मन में आता है पता नहीं क्या है, कितना समय लगेगा health certificate के बारे में, इसके में क्या हमारी जांच होंगी, क्या होगा health certificate के बारे में, पता नहीं कितना समय लगेगा। तो स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है health certificate में, अब मैं आपको जो है इसकी असलियत बताता हूँ। health certificate है वो कितने समय में बन-, बनेगा आप जानकर चौंक जाओगे, और कितने रुपए में यह बनने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, मात्र आपसे मात्र केवल कि मात्र केवल दस रुपये में आपका health certificate है वो बन जाएगा स्टूडेंट। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो आप समझ सकते हो कि इसे बनाने में कितना वक्त और एनर्जी लगने वाली है। मात्र दस रुपये में आपका health certificate बन जाएगा और टाइमिंग की बात करें तो पंद्रह मिनट में आपका health certificate है वो बन जाएगा स्टूडेंट। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट। अब मेन बात आती है कि यहाँ पर इसे कैसे बनवाए, दस रुपये में और पंद्रह मिनट में सिर्फ आपका health certificate आपके पास होगा। तो स्टूडेंट इसके लिए सबसे पहले आपको एक यहाँ पर फॉर्म भरना होगा। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, कैसा फॉर्म, चलिए आपको यहाँ पर हम स्क्रीन पर दिखाते हैं। सो स्टूडेंट फॉर्म आपकी स्क्रीन पर है। health certificate को हम मेडिकल सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस भी बोल सकें, यानी कि व्यक्ति मेडिकली रूप से, फिजिकली और मेंटली दोनों रूप से स्वस्थ है। सबसे पहले आपके पास ये फॉर्म होना चाहिए, इस फॉर्म को भरना होगा। अब इस फॉर्म को देखते हुए आपके मन में एक ही बात आ रही होगी, सर ये फॉर्म आपको हमें कहाँ से मिलेगा? ये फॉर्म मिलेगा आपको हमारे Telegram channel पर। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और इस फॉर्म को डाउनलोड करिए और इसकी फोटोकॉपी निकलवा लीजिए स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, सबसे पहले कुछ नहीं करना, सिंपली इस फॉर्म को भरना है आपको आराम से। अपना नाम, फादर्स नेम, आपने जो भी पता है, डिस्ट्रिक्ट, पिन जितना भी है वो इसमें डाल दीजिए, दो मिनट का काम है। और यहाँ पर सबसे पहले देखिए, सबसे पहले this certificate is being given, यानी कि किस पर्पज़ से आप सर्टिफिकेट ले रहे हो, कि कोई भी पर्पज़, देखिए कोई स्टूडेंट है कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए ले रहा है, तो यहाँ पर purpose of the admission in college session 2022-23 या 21-22, यहाँ पर इस प्रकार से आप लिख सकते हो। या फिर कोई भी आप गवर्नमेंट जॉब के लिए उस जॉब का नाम रख सकते हो, कुछ भी आपका किस पर्पज़ से ले रहे हो वो यहाँ पर मेंशन करना है। अब यहाँ पर आगे आता है मेन ऑफ, यानी कि सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, आपके हस्ताक्षर यहाँ पर करने हैं स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर सबसे मेन बात यही है, ये देखिए सबसे मेन काम इसमें यही है। इसमें क्या करना है, कुछ भी नहीं करना आपको, कुछ नहीं करना, सिंपली आपको यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर के हस्ताक्षर करवाने हैं। अब मेडिकल ऑफिसर कौन, किसी डॉक्टर के, डॉक्टर के सभी के नहीं, यानी कि एमबीबीएस किया होता है वो डॉक्टर था, लेकिन आपको क्या करना है, जो गवर्नमेंट सेलेक्टेड डॉक्टर हैं केवल उन्हीं के यहाँ पर हस्ताक्षर करवाने हैं और जिस भी अस्पताल में वो काम कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर उसके रजिस्ट, यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर, उसकी जो अस्पताल है उसकी यहाँ पर सील लगने वाली है। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, अपने नज़दीकी सरकारी अस्पताल में जाना है, वहाँ से किसी डॉक्टर के हस्ताक्षर करवा लेने और यहाँ पर सील लगवा लेनी है। अब यहाँ पर बात करते हैं, आपको डॉक्टर के पास जाना है सिंपली, यानी कि सबसे पहले दस रुपये आपको इस फॉर्म के फोटोकॉपी निकलवाने के लगेंगे, शायद वो भी ना लगे। डॉक्टर यानी कि कुछ डॉक्टर ऐसे होते हैं जो आपको ये काम फ्री में कर देते हैं, कुछ डॉक्टर ऐसे होते हैं जिसे आप जो है कुछ पैसे भी वो डिपेंड करता है डॉक्टर और आपके लक पर। कुछ डॉक्टर सौ या दो सौ रुपये की फीस भी आपको देनी पड़ सकती है स्टूडेंट। तो यहाँ पर ये डिपेंड करता है। अब यहाँ पर यहाँ पर डेट आपको डालनी है और सील यहाँ पर लग जाएगी हॉस्पिटल की। अब यानी कि जो आपके पास ये देखिए ये पूरा बन गया, वो ही आपका कहलाता है medical fitness certificate. तो यही आपका होगा medical fitness certificate. और यहाँ पर देखिए नोट इसमें दे रखा है कि जब यहाँ पर ये डेट डाली जाएगी, ये देखिए जैसे ये डेट डाली जाएगी उससे एक साल तक यहाँ पर वैलिड है। जैसे मैंने डेट डाली एक एक दो हज़ार बाईस, तो ये कब तक वैलिड होगा, एक एक दो हज़ार तेईस तक, यानी कि यहाँ से दो दो हज़ार तेईस तक यहाँ से दो डेट डालेगी उसके अगले एक साल तक ये वैलिड होगा स्टूडेंट। सो ये होता है मेडिकल सर्टिफिकेट। बहुत सारा हवा बना रखा है, क्या होता है क्या होता है, एकदम सिंपल है, कुछ नहीं करना होगा आपको। तो इस प्रकार से मैंने बिल्कुल आसान बात है, मैं सबसे कम शब्द में आपको बता दिया। उम्मीद है video आपको पसंद आया होगा। अगर और कोई भी आपके मन में डाउट है तो नीचे कमेंट कीजिए। इस video में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले video में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।